तो दोस्तों अभी हम हैं फ़ोटोशॉप के अंदर और यहाँ पर आप ये जो फ़ोटो देख पा रहे हो, इस photo को देखने के बाद आपको अभी थोड़ा सा नॉर्मल लग रहा होगा। जैसे ही मैं इस लेयर के ऊपर इफेक्ट अप्लाई किया हूँ, मात्र दो इफेक्ट है इसके अंदर। और यहाँ पर देखिए ये हाइड है। अभी मैं इसको जैसे इनेबल करूँगा तो photo देखिए कितना गजब हो गया। पहले पहले जैसे अभी मैंने हाइड किया था और अभी मैंने शो कर दिया। अब फिर से मैं इसको शो हाइड शो हाइड कर रहा हूँ। देखिए photo के अंदर कितना ज़्यादा मतलब रियलिस्टिक तरीका से photo को हम क्लीन इस तरीका से कैसे कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान है और बहुत ही नॉर्मल है। दोस्तों अगर आप कलर करेक्शन सीखना चाहते हो या फेस को क्लीन करना चाहते हो तो इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आप बहुत ही आसानी से इस टिप्स को फोटोशॉप के अंदर सीख पाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और RITESH GUIDE की इस कमाल की नई वीडियोज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे फोल्डर्स में एक आपको फ़ोटो दिख रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, अपने फ़ोटोशॉप को ओपन कर लेता हूँ। मेरे पास फ़ोटोशॉप सी एस थ्री है तो मैं इसको ओपन कर लिया हूँ। तो आपको क्या करना है कि सिंपली इस वाले फ़ोटो को अपने फ़ोटोशॉप के अंदर ओपन कर लेना है। कोई भी फ़ोटो हो तो आप उसको ओपन कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो कि इस फ़ोटो को मैंने ओपन कर लिया। इसका जो फेस है उसको अगर आप अच्छी तरीके से क्लीनिंग करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अपने फ़ोटोशॉप में अपना लेयर पैनल को ओपन कर लेना है। लेयर पैनल को ओपन करने के लिए आपको विंडो मेन्यू में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लेयर का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लेयर पैनल के ऊपर आप क्लिक करेंगे लेयर ऑप्शन के ऊपर, तो यहाँ पर आपके सामने एक लेयर का पैनल दिखाई देगा, जिसके अंदर आपको एक लेयर दिखाई देगा जिसका नाम रहेगा बैकग्राउंड। ठीक है, बैकग्राउंड के नाम से ही एक सिंगल लेयर दिखाई देता है। उसके बाद अब आपको क्या करना है, अगर आप किसी भी फेस को क्लीन करना चाहते हैं अच्छे तरीक़े से और नेचुरल तरीक़ा से करना चाहते हैं तो सबसे आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ। आपको क्या करना है, लेयर के नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एडजस्टमेंट टूल का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस आपको दिखेंगे। यहाँ पर सबसे ऊपर में कलर का ऑप्शन है और नीचे में यहाँ पे जो सेकेंड नंबर पे पैलेट दिख रहा है, लेबल, कर्व्स और कलर बैलेंस और ब्राइटनेस कंट्रास्ट, उसके नीचे यहाँ पे और भी कलर से ही रिलेटेड ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लेबल वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। अब जैसे ही आप लेबल वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि लेबल का ही एक पैनल आपके सामने ओपन हो गया। मैं थोड़ा सा इसको साइड कर लिया। उसके बाद अब यहाँ पर देखिए आपको लेबल के अंदर तीन लेबल दिखाई दे रहे हैं, one two three, three dot है। यहाँ पे इधर वाला पॉइंट को अगर आप इस तरीके से बढ़ाएंगे तो फोटो के अंदर जो ब्राइटनेस है वो आएंगे। ठीक है, और सेंटर वाला जो पॉइंटर है इसको अगर आप आगे पीछे करेंगे तो फेस जो है थोड़ा और मतलब क्या होगा कि और ज़्यादा ब्राइटनेस होगा। ठीक है, और ये साइड वाला जो है इसको अगर आप करेंगे तो कंट्रास्ट को बढ़ाएगा घटाएगा। ठीक है, उसके बाद सिंपली ओके वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। ओके वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर सबसे पहला फ़र्क देखिए, इसको अगर आप यहाँ पे हाइड करेंगे तो पहले देखिए फ़ोटो कैसा था और अभी कैसा है, ठीक है। अब ये हो गया आपका पहला तरीका। चलिए अब मैं एक और इफेक्ट इसके अंदर अप्लाई करता हूँ। तो दूसरा जो इफेक्ट है इस एडजस्टमेंट लेयर पे क्लिक करना है। तो सेलेक्टिव कलर के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए एक सेलेक्टिव कलर का एक ऑप्शन खुल चुका है। तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर क्या क्या ऑप्शन है। आपको क्या करना है कि यहाँ पे कलर जो है सबसे पहले आपको रेड मिलता है। तो रेड को अगर आपका रेड अगर आपको कम करना चाहते हैं इस फोटो में तो यहाँ पे नीचे में ब्लैक वाला ऑप्शन है, इसको इस प्रकार से थोड़ा सा पीछे लेके जाएंगे, ठीक है। तो माइनस ट्वेंटी कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद इसको रेड कलर के ऊपर क्लिक करेंगे, येलो के ऊपर क्लिक करेंगे और थोड़ा सा फिर से इस ब्लैक कलर को बैक करेंगे, ठीक है, कुछ इस प्रकार से, ओके। उसके बाद सिंपली ओके के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। चलिए अब मैं इसको भी हाइड और शो करके दिखाता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे लेयर में देखेंगे, इसको करता हूँ हाइड शो, देखिए कितना फ़र्क पड़ रहा है फेस के अंदर। तो कुछ इस प्रकार से आप इस तरीक़ा से इफेक्ट आपने इसके अंदर लगा दिया। और अब अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो दोनों पॉइंट है इस प्रकार से सेलेक्ट कर लीजिए, शिफ्ट के साथ इसको इस लेयर को सेलेक्ट कीजिए और इस लेयर को, और कंट्रोल जी प्रेस कर दीजिए। ये क्या हो गया, एक फोल्डर में आ गया। अब अगर हम इसको शो और हाइड करेंगे तो दोनों लेयर, दोनों लेयर का इफेक्ट जो है एक साथ ऑफ होगा और ऑन होगा, ठीक है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। एक बार यहाँ पर मैं शो और हाइड करता हूँ, पहले हाइड करता हूँ, देखिए कुछ इस तरीक़ा से फोटो हो गया। और जैसे मैं शो के ऊपर क्लिक करूँगा कुछ इस तरीक़ा से हो गया, शो हाइड शो हाइड हो रहा है। तो कुछ इस तरीक़ा से आप बहुत ही आसानी से अपने फ़ोटो के ऊपर इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों लास्ट में अब आपको हम बताते हैं कि आप, आप इस फोटो को सेव कैसे कर सकते हैं। सेव करने के लिए दोस्तों सिंपली फाइल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर देखेंगे कि फाइल मेनू आपका खुल चुका है और नीचे में ऑप्शन मिलेगा आपको सेव का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगा सेव एज के ऊपर क्लिक करें आप। तो मैं क्या करूँगा, सेव एज के ऊपर क्लिक करूँगा और सेव एज के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए सेव करने का एक पैनल ओपन हुआ है। यहाँ पर फॉर्मेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन है। तो यहाँ पे पीएसडी को छोड़कर मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जेपीजी को सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं सेव वाले बटन में क्लिक करूँगा। यहाँ पर आप नाम भी दे सकते हो, इसके अंदर कोई भी नाम दे सकते हो इस फाइल का। तो मैं सिंपल इमेज के नाम से ही रहने देता हूँ और सेव के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको अगर क्वालिटी हाई चाहिए तो ये जो लार्ज है इसको आपको पॉइंटर को बढ़ा देना है और सिंपली ओके वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये फोटो हमारा सेव हो चुका है। अब चलिए मैं आपको इसका सबूत दिखाता हूँ इसके फोल्डर में जाके। तो देखिए हमारे सामने यहाँ पर आपको दो फोटोज़ दिख रहा है। ये हमारा पहले वाला फ़ोटो था और अभी जो है ये वाला फ़ोटो है जो कि मैंने एडिट किया है। तो यहाँ पर आप लाइव देख भी सकते हैं फ़ोटो को। देखिए ये हमारा, आ, बाद में सेव किया है इमेज कॉपी के नाम से और ये ओरिजिनल वाला इमेज था।
तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। दोस्तों कुछ इस टाइप का टिप्स एंड ट्रिक्स को सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप मुझे बताइए कि आप आगे क्या सीखना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो कमेंट बॉक्स को देखकर हम आपके लिए नए नए वीडियोस लाता रहता हूँ। तो कमेंट बॉक्स को पढ़कर ही मैं आपके लिए डेली नए नए वीडियोस लाता रहता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूँ कमाल के नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।